नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. आज हम बात करने वाले हैं lathe machine. Lathe machine engineering diploma, BTech first year students, all branch diploma mechanical student के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में हर बार lathe machine से एक क्वेश्चन है जो एग्जाम में बनता ही है। ओके, तो lathe machine में हम देखेंगे Introduction, lathe machine के main Parts, लेथ के ऑपरेशन और लेथ का उपयोग। ओके, इसकी हम बात करेंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर करें। ओके, चलिए, lathe machine क्या होती है, सबसे पहले हम lathe machine की बात करेंगे। तो जो lathe machine है एक पावर ड्राइव मशीन टूल है जो head stock and tail stock के बीच में वर्क पीस को, जिसको हम जॉब भी बोलते हैं, उसको क्या करता है, होल्ड करता है। और डिफरेंट टाइप के इसके ऊपर कार्य किए जाते हैं, ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जैसे कि टर्निंग हो गया, फेसिंग, नर्लिंग, कटिंग इत्यादि। और भी बहुत सारे इसमें हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। और हम दिए हुए वर्क पीस पे वर्क करके, ऑपरेशन करके हम उसको रिक्वायर्ड शेप एंड साइज में प्राप्त कर लेते हैं। एंड जो lathe machine होती है, lathe machine पे अलग-अलग प्रकार के ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए हम अलग-अलग प्रकार के कटिंग टूल्स का उपयोग करते हैं। ओके, चलिए, ये हमारा हो गया lathe machine का Introduction. ओके, नेक्स्ट है lathe machine. अब यहाँ पे इस lathe machine को हम सेंटर लेथ के नाम से भी जानते हैं। जो ये lathe machine है ये सेंटर लेथ भी कहलाती है, इसको कहीं-कहीं इंजन लेथ भी बोलते हैं। तो ये जो सेंटर लेथ है, इसमें डायग्राम में आपको दिख रहा है कि जो हमारा बेड है, बेड कास्ट आयरन का बना होता है और बेड का जो लेफ्ट साइड है उसके लेफ्ट साइड में बेड के ऊपर हेड स्टॉक लगा हुआ है और राइट साइड में बेड के ऊपर टेल स्टॉक लगा हुआ है। और इन दोनों के बीच में चक के अंदर हमारा जो वर्क पीस है, जिसको हम जॉब लिखा हुआ है, इसको हम क्या करते हैं, लगाते हैं। तो lathe machine में क्या होता है कि वर्क पीस रोटेट करता है और टूल हमारा फिक्स होता है। ओके, तो कैरीज है, कैरीज में हमारा टूल होल्ड है, टेल स्टॉक के हैंड व्हील है टेल स्टॉक के लिए मूव करने के लिए, और लीड स्क्रू है। तो ये हमारे लेग्स हैं, जो कि लेग्स के थ्रू हमारी जो lathe machine है ये ग्राउंड फ्लोर पे क्या होती है, फिक्स होती है। ओके, चलिए, तो जो lathe machine है इसमें कौन-कौन से मुख्य पार्ट होते हैं और इनका क्या फंक्शन होता है। तो जो लेथ है इसका फर्स्ट पार्ट है बेड। तो बेड क्या होता है, कोई भी मशीन है उसका बेसिक टूल, बेसिक स्ट्रक्चर होता है जो कास्ट आयरन का बना होता है और जितने भी पार्ट हैं वो बेड के ऊपर माउंट होते हैं या बेड के ऊपर लगे होते हैं। तो ये क्या होता है basic structure, bed. Okay, next है हेड स्टॉक। तो जो हेड स्टॉक है, head stock mounted on lathe bed left side. Left side में हमारा हेड स्टॉक बेड के ऊपर माउंट है और हेड स्टॉक परमानेंटली फिक्स होता है और इसके अंदर ड्राइविंग मैकेनिज्म होते हैं जैसे आपकी पुली, गियर, शाफ्ट और इसके बाद इसके बैक साइड में मोटर कनेक्टेड होती है इसको ड्राइव करने के लिए। किसके लिए? वर्क पीस को। ओके, तो ये हमारा हेड स्टॉक है। इसके बाद टेल स्टॉक है। तो टेल स्टॉक कहाँ पे? लेथ बेड के ऊपर राइट साइड में माउंट है और ये सेंटर को होल्ड करके रखता है, जिससे वर्क पीस यदि ज्यादा लंबा है तो उसको हम सेकंड हैंड पे सपोर्ट देने के लिए डेड सेंटर का उपयोग करते हैं। और जो टेल स्टॉक होता है दोस्तों, टेल स्टॉक हमारा बेड की इंटरनल लेंथ के ऊपर मूव भी कर सकता है हैंड व्हील की मदद से। इसको यदि हम चाहें तो लेफ्ट राइट है जो हैंड व्हील की सहायता से इसको हम मूव करा सकते हैं। ओके, चलिए, और जो हमारे ड्रिल, रीमिंग, बोरिंग जो टूल्स होते हैं वो हम सेंटर को हटा के यहाँ पे हम टूल्स के लिए होल्ड करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट पार्ट है कैरिज। तो जो कैरिज होती है, ये कैरिज क्या है, ये माउंट होती है बेड पे head stock and tail stock के बीच में और ये हमारे कटिंग टूल को कंट्रोल एंड सपोर्ट करती है। और जो कैरिज होती है इसके पांच पार्ट होते हैं, जिसमें एक आपका सैडल होता है, इसके बाद आपका एप्रॉन होता है, क्रॉस स्लाइड होती है, कंपाउंड रेस्ट होता है और सबसे ऊपर होता है उसको बोलते हैं टूल पोस्ट, जहां पे हम कटिंग टूल्स के लिए लगाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट पार्ट है आपका चक। तो चक है जो ये स्पिंडल के ऊपर लगी होती है और चक हमारी वर्क होल्डिंग डिवाइस है जो वर्क पीस के लिए मशीन पे होल्ड करके रखती है, जिसके अंदर हम वर्क पीस को होल्ड करते या लगाते हैं वो हमारी क्या होती है, चक। तो चक आपकी कौन सी है, यहाँ पे lathe machine पे मोस्टली थ्री या फोर जा चक का हम उपयोग करते हैं वर्क पीस को होल्ड करने के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट अब हम बात करेंगे लेथ ऑपरेशन। तो lathe machine के ऑपरेशन कौन-कौन से हैं, तो ये लेथ जो ऑपरेशन है इसमें आपका टर्निंग ऑपरेशन होता है लेथ पे, फेसिंग ऑपरेशन, कटिंग या इसको हम पार्टिंग भी बोलते हैं, knurling, threading, drilling, reaming, boring. ये ऑपरेशन हम किस पे, lathe machine पे परफॉर्म करते हैं, जिसमें टर्निंग में आपका स्टेप टर्निंग भी होती है और टेपर टर्निंग भी होती है और प्लेन टर्निंग भी होती है। तो यहाँ पे हम प्लेन टर्निंग की बात करेंगे दोस्तों। ओके, चलिए, तो यहाँ पे आपका आ गया फर्स्ट टर्निंग ऑपरेशन। तो हम टर्निंग ऑपरेशन में क्या करते हैं, तो जो टर्निंग ऑपरेशन होता है इस ऑपरेशन के द्वारा हम सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, जो कि डायग्राम में दिख रहा है, टूल आपका है और वर्क पीस है वो चक के अंदर होल्ड है और आपका वर्क पीस रोटेट होगा। ओके, तो इस ऑपरेशन में हम क्या करते हैं कि जो हमारा वर्क पीस है इससे हम एक्सेस मटेरियल्स को क्या करते हैं, हटा लेते हैं। सपोज आप माने कि यदि वर्क पीस का डाया 20 एम एम है लेकिन आपको चाहिए 18 एम एम, तो इसका मतलब है इस पे 2 एम एम है जो एक्स्ट्रा मटेरियल है। तो हम 2 एम एम मटेरियल को हटा लेंगे तो हमको 18 चाहिए, तो 18 एम एम का हमारे पास जॉब या वर्क पीस हमको प्राप्त हो जाएगा। तो जो टर्निंग ऑपरेशन है, in this operation we remove the extra material from the work piece with the help of single point cutting tool. Okay, single point cutting tool का मतलब होता है कि जिसकी एक ही टिप या एक ही पॉइंट हो जिससे मटेरियल कटता है या रिमूव होता है। ओके, नेक्स्ट है फेसिंग ऑपरेशन। तो फेसिंग ऑपरेशन में आपका डायग्राम दिया हुआ है, डायग्राम में वर्क पीस चक के अंदर होल्ड है और आपका इसमें फेसिंग टूल लगा हुआ है। ओके, और आपका जो जॉब है वो घूम रहा है। तो जो फेसिंग ऑपरेशन होता है इसमें क्या होता है कि जो हमारा वर्क पीस है उसका दो फेस होते हैं, एक फेस चक के अंदर होल्ड है और सेकंड फेस आपका फ्री है। तो जो वर्क पीस का एंड सरफेस है इसको हम फ्लैट एंड स्मूथ बनाते हैं। तो इसको हम राइट एंगल्स फ्लैट बना लेते हैं, स्मूथ बना लेते हैं। किस ऑपरेशन में, फेसिंग ऑपरेशन में। इसके बाद वर्क पीस को इंसर्ट करके दूसरा एंड होल्ड कर देंगे और सेकंड एंड को भी हम फ्लैट और स्मूथ बना सकते हैं। ओके, तो इसमें भी आपका कौन सा टूल है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल। तो इस ऑपरेशन का क्या नाम है, फेसिंग। बहुत ही सिंपल दिया हुआ है। In this operation we make end surface of work piece flat and smooth with the help of single point cutting tool. Okay, चलिए नेक्स्ट ऑपरेशन की बात करते हैं। नेक्स्ट ऑपरेशन इसमें है कटिंग, या इसको हम जानते हैं पार्टिंग के नाम से। तो जो कटिंग है, कटिंग से आ, आपको समझ में आ रहा होगा कि कटिंग मतलब काटना या पार्टिंग मतलब पार्ट में डिवाइड करना। तो जो ये पार्टिंग या कटिंग ऑपरेशन है, इस ऑपरेशन में हम जॉब के लिए मोर देन वन पार्ट में डिवाइड करते हैं। कि जैसे आपके पास एक सिंगल जॉब है, उसकी लेंथ ज्यादा है, उसको हमको चार पार्ट में डिवाइड करना है, तो इस ऑपरेशन के द्वारा हम उसको चार पार्ट में इक्वल पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो इस ऑपरेशन को क्या बोलते हैं, पार्टिंग ऑपरेशन, या इसको हम जानते हैं कटिंग ऑपरेशन के नाम से। ओके, चलिए नेक्स्ट है नर्लिंग। तो जो नर्लिंग ऑपरेशन है, नर्लिंग में आपका क्या है, नर्लिंग टूल लगा हुआ है। नर्लिंग टूल है जो टूल होल्डर में लगा हुआ है, वर्क पीस आपका चक के अंदर होल्ड है और चक आपकी स्पिंडल पे हेड स्टॉक साइड में लगी हुई है। ओके, तो जो नर्लिंग ऑपरेशन होता है इस पे हम क्या बनाते हैं, ग्रिप बनाते हैं। हम इसको ग्रिप भी बोल सकते हैं या हम बोल सकते हैं डीप इंप्रेशन। किस ऑपरेशन से? नर्लिंग ऑपरेशन से। तो जो ये इंप्रेशन होती है, यह इंप्रेशन स्लिप होने से रोकती है, क्योंकि ये रफ सरफेस हमने जनरेट कर दिया कि जैसे आपके कोई मशीन टूल हो गए, हैंडल्स हो गए, तो इन पे क्या होता है कि जब हम हाथ से पकड़ के टर्न करते हैं तो कई बार हाथ हमारा फिसलने लगता है, स्लिप होने लगता है। तो यदि वो रफ सरफेस होगा तो हमारी पकड़ मजबूत लगेगी। तो जैसे हमारे जूतों में नीचे ग्रिप बनी होती है सोल में, तो वो हमको क्या करती है, स्लिप होने से रोकती है, स्लिप होने से बचाती है कि गीले में यदि कहीं फिसल रहे हैं तो उसकी पकड़ लगेगी रफ सरफेस से, तो फिसलेंगे नहीं। सिमिलर आपके लोहे या मेटल्स के पार्ट्स होते हैं जिन पे हम नर्लिंग ऑपरेशन के द्वारा ग्रिप या डीप इंप्रेशन को जनरेट कर लेते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट है आपका थ्रेडिंग। थ्रेडिंग आप मैक्सिमम लोग जानते होंगे, थ्रेडिंग मतलब चूड़ी बनाना। तो दोस्तों एक बार और बता दूं कि यदि हम lathe machine की बात कर रहे हैं तो इसमें मोस्टली हमारे cylindrical shape, hexagonal, pentagonal shape के वर्क पीस ही होल्ड किए जाते हैं। तो इसमें जितने भी जॉब आपके ऑपरेशन है इन सब में हम सिलेंड्रिकल शेप के जॉब को लेके चल रहे हैं। ओके, तो जो थ्रेडिंग ऑपरेशन है, इस ऑपरेशन में हम वर्क पीस के सरफेस पे एक्सटर्नल थ्रेड कट करते हैं, चूड़ी बनाते हैं, चूड़ियां मीन्स आप बोलते हैं नट एंड बोल्ट पे थ्रेड होती है, वो हम इसमें क्या lathe machine से हमारा नीचे टूल है और हम इसकी एक्सिस के पैरेलल फीड देते जाएंगे तो हमारी सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है वो इस पे चूड़ी है वो काटता जाएगा। तो इस ऑपरेशन में थ्रेडिंग या इसको हम टेपिंग के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, थ्रेड बनाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट ऑपरेशन है ड्रिलिंग। तो ड्रिलिंग ऑपरेशन में आप सभी जानते हैं ड्रिल करना, होल करना। कोई भी मेटल का आपका वर्क पीस है, जॉब है, तो उसमें हम होल करते हैं तो ड्रिल बिट होती है, ड्रिल टूल होता है, जिसकी सहायता से हम वर्क पीस के एंड फेस पे, दोस्तों इसमें वर्क पीस रोटेट करता है तो आप इसमें एंड फेस पे ही ड्रिल कर सकते हैं। यदि हम lathe machine से बात करेंगे जिसमें आपका ड्रिल टूल सेंटर ड्रिल है वो इसके सेंटर पे लगी हुई है, जहां सेंटर था टेल स्टॉक में उसको हटा के हमने ड्रिल टूल को लगा दिया और इससे हम lathe machine से ड्रिलिंग ऑपरेशन भी कर सकते हैं। तो इस ऑपरेशन में क्या होता है, हम सिलेंड्रिकल होल बनाते हैं वर्क पीस के एंड फेस पे ड्रिलिंग टूल की सहायता से, ड्रिलिंग टूल की मदद से। ओके, चलिए दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको क्या होगा, आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन प्रेस करेंगे, इससे जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। ओके, चलिए तो नेक्स्ट ऑपरेशन की बात करते हैं। नेक्स्ट ऑपरेशन है रीमिंग। तो जो रीमिंग ऑपरेशन है, रीमिंग क्या होता है, ड्रिलिंग के बाद हम रीमिंग परफॉर्म करते हैं। तो इस ऑपरेशन में हम क्या करते हैं कि जो हमारा होल है उस होल का जो डाया होता है अंदर का, वो आपका यूनिफॉर्म नहीं होता है, रफ सरफेस होता है। तो ड्रिल्ड होल को हम रीमर टूल की मदद से क्या करते हैं, फिनिशिंग करते हैं। फिनिशिंग मीन्स इसको हम स्ट्रेट बनाएंगे, एक्यूरेट शेप एंड साइज में लेके आएंगे, किससे, रीमर टूल की मदद से। ओके, चलिए नेक्स्ट है बोरिंग ऑपरेशन। तो बोरिंग ऑपरेशन में क्या है कि जो डायग्राम दिख रहा है, डायग्राम में आपको दिख रहा है जॉब रोटेट कर रहा है, बोरिंग टूल हमारा होल के अंदर है, वो हम <clears throat> जिसको हम फीड देते जाएंगे। ओके, और जो जॉब है वो हमारा चक के अंदर होल्ड है। तो जो बोरिंग ऑपरेशन होता है इसका उपयोग करते हैं हम किसको, साइज को बढ़ाने के लिए, साइज को इनलार्ज करने के लिए, फॉर सर्टेन डेप्थ या होल डेप्थ। तो मीन्स जो हमारा ड्रिल होल है, जैसे उसके टॉप के चार एम एम पे हमको डायामीटर बढ़ाना है, तो हम बोरिंग ऑपरेशन से इसके चार एम एम टॉप पे हम क्या कर लेंगे, डाया को इंक्रीज कर लेंगे। या हमको कॉनिकल शेप देना है तो हम कॉनिकल शेप भी दे सकते हैं। तो जो हमारा बोरिंग ऑपरेशन है इसमें क्या है, in this operation we enlarge the size of drilled hole with the help of boring tool. Boring tool की मदद से हम इसकी साइज को इनलार्ज कर लेते हैं। ओके, अब हम बात करें lathe machine का यूज। तो lathe machine का जो यूज है ये इंजीनियरिंग वर्कशॉप में भी होता है, आपकी मशीन टूल की लैब में भी होता है। इसके बाद आपकी जो इंडस्ट्रीज होती हैं, जैसे बी एच ई एल हो गई और बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं जो आपकी, वहां पे हमारी lathe machine उपयोग होती है। ओके, और इसके अलावा जब हम अपने बाइक का जो सिलेंडर होता है या सिलेंडर हेड होता है तो उसको रिपेयर करवाते हैं, तो जो भी मैकेनिक होता है इसको हमारा lathe machine पे भेजता है, या हमारा जो हब होता है जहाँ पे ब्रेक शू डालते हैं उसके हब में मटेरियल भरवाना, वो भी हमारा ब्रेक वहाँ पे जाता है लेथ पे। या हमारे जो साकअप की राड है वो यदि बेंड हो गई तो वो भी हमारी lathe machine पे ही रिपेयर होती है। ओके, अब lathe machine कितने प्रकार की होती है ये भी देख लेते हैं। तो जो lathe machine है इसमें हमारी एक सेंटर लेथ होती है, कैप्स्टन एंड टरेट लेथ होती है, स्पीड लेथ होती है, इसके बाद आपकी सीएनसी लेथ होती है, ऑटोमेटिक लेथ होती है। तो ऑटोमेटिक में ही सीएनसी आ जाती है। सीएनसी का मतलब होता है computer numerical control machine. Okay दोस्तों, थैंक यू.